ऐसी दीवानगी देखी नहीं कहीं।
पठान फिल्म रिलीज हुई तो देश में एक सैलाब सा आ गया। कारण अनेकों थे। शाहरुख खान का चार साल बाद फिल्मों में वापस आना, बेशरम रंग गाने में दीपिका पादुकोण के लटके झटके लोगों के गले नहीं उतरे, शाहरुख खान के पुराने बयानों से लोगों की नाराजगी, अनेकों नेगेटिव पॉजिटिव बातें इस फिल्म को लेकर चल रही थी। इवन फिल्म के रिलीज होने से पहले इसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को लेकर काफ़ी चर्चाएं चल रही थी, लेकिन फिल्म रिलीज होने के बाद एक खास गैंग पर लोगों की नज़रें टिकी रहती है, वो है critics गैंग। मैं यूट्यूब वाले critics की बात कम कर रहा हूं क्योंकि यहाँ review से ज़्यादा entertainment और दुनिया जहां की बातें होती है, बस review ही नहीं होता। यहाँ थंबनेल गेम चलता है, खोदा पहाड़ निकली चुहिया वाली कहावत रहती है। बट मैं बात करना चाहता हूँ जो सालों से फिल्म रिव्यूज़ करते आए हैं, जिनका फिल्मी दुनिया में एक बड़ा नाम है, उन लोगों द्वारा जिस प्रकार से इस फिल्म के लिए दीवानगी देखने को मिली है वो बहुत निराश करती है। देखिए, फिल्म क्रिटिक भी इंसान है, उसकी भी फीलिंग्स होती है किसी एक्टर के लिए, वो भी किसी को ज़्यादा पसंद करता है, किसी को कम, लेकिन उसके चलते आप अपने प्रोफेशन में गद्दारी नहीं कर सकते। हाँ, आपके फेवरेट हीरो की फिल्म है या आपके फेवरेट डायरेक्टर की फिल्म है तो थोड़ा बहुत आप उसे बेनिफिट देने के लिए फिल्म को पॉजिटिव कह सकते हो, जिसकी एक लिमिट होनी चाहिए। लेकिन भाई अब तुम एकदम पैरों में ही पड़ जाओ तो समझ आता है कि पीआर एजेंसी ने पैसा पानी की तरह बहाया है। तरण आदर्श एक जाना पहचाना नाम, हालांकि वो ट्रेड एनालिस्ट है लेकिन वन लाइन review देने के लिए भी जाने जाते हैं, जिसके बाद वो फिल्म को रेटिंग भी देते हैं। पठान फिल्म को उन्होंने साढ़े चार स्टार्स दिए हैं। अब ये विवादित विषय है कि फिल्म क्या इस लायक है कि उसे साढ़े चार स्टार्स दिए जाए। इसमें मेरा जवाब है बिल्कुल नहीं, और ये बात मैं प्रूव भी करूंगा। सबसे पहले एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि मैं इस चैनल पर निष्पक्षता से Film Review करता हूँ। पॉलिटिकली या किसी और तरीके से बात रखने के लिए मेरे पास दूसरा चैनल है, लेकिन मैंने इस वीडियो को इस चैनल पे पब्लिश किया है क्योंकि वीडियो का पॉलिटिकली या बॉयकॉट करने वालों से लेना देना नहीं है। तरण आदर्श अक्सर किसी फिल्म को लेकर दो या तीन ट्वीट करते हैं, फिल्म के पोस्टर रिलीज पर, कभी फिल्म के review पर, और एक आध ट्वीट फर्स्ट डे कलेक्शन पर। बट पठान फिल्म के लिए अगर आप गिनने बैठेंगे तो कम से कम चालीस ट्वीट उन्होंने किए होंगे। मान लेते हैं बड़ी फिल्म है तो तीन चार ट्वीट इनफ नहीं होंगे, आप आठ कर लीजिए, दस कर लीजिए, लेकिन जब आप हद से ज़्यादा फिल्म को लेकर ट्वीट करते हैं, वो भी फिल्म की हाइप क्रिएट करने के लिए, तो लगता है कि आप बिक गए हो। आते हैं दूसरे सो कॉल्ड film critic पर। मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, बट उसको कहाटा बुलाएंगे ताकि आप समझ जाए कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। इस बंदे का जब आप पठान का review देखेंगे तो आपको फील होगा कि ये अपने review में कितना पर्सनल हो गया है। पठान फिल्म को बोलता है ये हिट नहीं है, सुपर हिट नहीं है, ये ब्लॉकबस्टर है। उसके बाद कहता है ये तमाचा है सभी बॉयकॉट करने वालों पर, ये तमाचा है सभी Bollywood को बॉयकॉट करने वालों पर। उसने इतने बार पब्लिक को तमाचा मारा है अपने review में, जिसके दम पर सिर्फ इसका करियर नहीं बल्कि पूरा Bollywood चलता है। उस ऑडियंस के लिए जिस तरह की भाषा इस दो कौड़ी के क्रिटिक ने की है वो अनबिलीवेबल है।
इसका review review नहीं बल्कि एक भड़ास लगती है। यूट्यूब पर ड्रामेबाजी करके review करने वाले Funny क्रिएटर्स होते हैं, वो review नहीं करते, Funny वीडियोस बनाते हैं। लेकिन भाई तुम्हें तो एक ओहदा मिला हुआ है फिल्म क्रिटिक का, टीवी चैनल पर review करते हो, तुम्हारे मुंह से इस तरह की भाषा शोभा नहीं देती। मैं मानता हूं कि पठान फिल्म बिजनेस अच्छा कर रही है और अच्छा करेगी भी। 200 करोड़ प्लस का प्रेडिक्शन तो मैंने अपनी पुरानी वीडियोस में भी किया था, बट क्या सचमुच Pathaan film four and half stars deserve करती है? फिल्म मास एंटरटेनिंग है, शाहरुख खान के फैंस देश भर में हैं और फिल्म में पैसा बहुत खर्च किया गया है, तो ऑब्वियस है फिल्म को हाइप तो रहेगा ही। उसके बाद शाहरुख खान के साथ सलमान खान का कैमियो भी है, वो भी एक इसका प्लस पॉइंट है। फिल्म में एक्शन है और सिर्फ एक्शन ही है, स्टोरी लाइन जीरो है। एजेंट विनोद, टाइगर जिंदा है जैसी फिल्मों से बिल्कुल अलग नहीं है ये फिल्म। अच्छा, फिल्म में कुछ चीज़ें अच्छी हैं, बट क्या उसके कारण साढ़े चार स्टार या फाइव स्टार्स दिए जा सकते हैं? फिल्म के बिजनेस करने से ये डिसाइड बिल्कुल नहीं होता कि फिल्म अच्छी है या खराब है। फिल्म के पैसा कमाने के पीछे अनेकों फैक्टर्स होते हैं। फिल्म की पब्लिसिटी पर पैसा बहाना, Twitter पर सेलिब्रिटीज से लगातार फिल्म के लिए ट्वीट करवाना, बुर्ज खलीफा पर ट्रेलर दिखाना या पोस्टर दिखाना, रोज सोशल मीडिया पर आकर हीरो का फिल्म को लेकर बात करना, प्रमोशंस पर पैसा लगाओ और खेल देखो। एक फिल्म क्रिटिक को बहाव के साथ नहीं बहना चाहिए या यूट्यूब पर लाइक्स या डिसलाइक्स के डर से अपने व्यूज से समझौता नहीं करना चाहिए। अगर फिल्म अच्छी है तो खुलकर बोलो अच्छी है, खराब है तो खुलकर बोलो खराब है। जीरो स्टोरी लाइन की बात बहुत से फिल्म रिव्यूज ने कही है, लेकिन इसे एक वर्ड में खत्म करके फिल्म का महिमा मंडन इतना ज्यादा किया कि लगेगा ही नहीं कि इन्होंने फिल्म का कोई नेगेटिव पॉइंट बोला भी है। जबकि आज तो ये एक बच्चे को भी पता है कि फिल्म की आत्मा उसकी स्क्रिप्ट होती है, कहानी होती है, कहानी नहीं तो फिल्म जीरो। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ एक्शन सीन्स को फिल्म मान बैठते हैं। एक्शन ही देखना है तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई भी देखा जा सकता है। फिल्म मतलब एक ढंग की कहानी। मैं फिल्म पर डिस्कशन नहीं करूंगा, सिर्फ critics के दोगलेपन पर बात करने आया था। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं कि एक फिल्म क्रिटिक को फिल्म के नॉलेज के हिसाब से अपनी राय देनी चाहिए, ना कि बहाव के साथ। मैं जब first day first show film देखने गया तो दो थिएटर्स एक साथ थे। एक में ये फिल्म हाउसफुल थी, चारों शोज हाउसफुल थे, और एक में बड़ी मुश्किल से मुझे एक टिकट मिल पाया। अंदर के कुछ दृश्य आपको फुटेज में दिखाता हूं।
अब सोचिए लोगों की इस दीवानगी को मैंने देखा है फिल्म के दौरान, बट मुझे समझ आ गया था कि ये फैंस की दीवानगी है और कुछ नहीं। इवन ये लोग फिल्म के दौरान ही इतना शोर कर रहे थे कि डायलॉग सुनना मुश्किल हो रहा था, यानी उन्हें शाहरुख खान को पर्दे पर देखने से मतलब रहता है या ये थिएटर में एंजॉय करने आते हैं। ऐसे में आप किसी भी हाइप क्रिएट की हुई फिल्म को चला दो तो इनका रिएक्शन ऐसा ही रहेगा। तो इस दीवानगी को देखकर भी मेरा मन नहीं डोला कि चलो चार स्टार दे देते हैं, फाइव स्टार्स दे देते हैं, क्योंकि फिल्म मैंने भी देखी थी और मैंने उतने ही स्टार्स दिए जो लगा कि फिल्म डिजर्व करती है। बट नामचीन फिल्म क्रिटिक्स ऐसे बिहेव कर रहे थे जैसे ये लोगों को जूता भिगो भिगो के मार रहे हों। टेक्निकली फिल्म कैसी है ये सब फिल्म के जानकार जानते हैं, सबने बोला, बट जिस तरह से बोला वो ठीक नहीं था। एंड ऑफ कोर्स रेटिंग में तो हद कर दी। तरण आदर्श जैसों ने साढ़े चार स्टार दिए पठान को, अनबिलीवेबल। अब सुनने में आया है कि फिल्म ने दूसरे दिन 100 करोड़ से ऊपर का कलेक्शन कर लिया है या पहले दिन बाहुबली के जी एफ टू का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। तो सीधी सी बात है कि फिल्म की कमाई कितने स्क्रीन्स पर रिलीज हुई है उस पर निर्भर करती है, कितने बड़े स्टार्स हैं फिल्म में इस पर निर्भर करता है, प्रमोशंस में कितना पैसा खर्च किया गया है इस पर निर्भर करता है। आप सोचिए जिस फिल्म ने दो दिन में 100 करोड़ से ऊपर की कमाई की हो उसकी I M D B rating seven होनी चाहिए क्या? बट येस, पठान फिल्म की I M D B rating seven है, जो अनेकों Bollywood की लो बजट फिल्मों से भी कहीं ज्यादा कम है। यहाँ पर आम पब्लिक वोटिंग करती है और फिल्म के बारे में अपनी राय रखती है, और हाइप क्रिएट करके पैसा कमाना और फिल्म का टेक्निकली अच्छा होना दो अलग बातें होती है। बाकी ये पब्लिक है, सब जानती है। End of the day public he decide करेगी कि फिल्म कैसी है, but at least film critic को निष्पक्ष रहना चाहिए और पब्लिक को तो तमाचा मारने की बात बिल्कुल नहीं कही जा सकती। कहाटा जी की बात करें तो आपकी उपलब्धि जीरो है। जो थोड़ी बहुत आपकी पहचान है इंडस्ट्री में वो आपके पिताजी की वजह से है, जो फिल्म डायरेक्टर और प्रोड्यूसर थे। तो एक फिल्म की चाटने में इतने पागल ना हो जाए कि पब्लिक के लिए अपशब्द बोलने लगे। Have a nice day.